दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, रक्षाबंधन पर परिवहन विभाग की सौगात, राखी के दिन सिटी सर्विस की बसों में महिलाएं कर सकेंगी फ्री यात्रा। जी हां, 22 अगस्त को रक्षाबंधन का त्योहार है। रक्षाबंधन का त्योहार बहन भाई के बीच प्रेम का प्रतीक है। इसमें बहन भाई को तिलक लगाकर उसके दीर्घ आयु की कामना करती है। अब रक्षाबंधन के दिन परिवहन विभाग भी महिलाओं को एक सौगात देने जा रही है। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम के सिटी सर्विस की बसों पर रक्षाबंधन के दिन महिलाएं निःशुल्क यात्रा कर सकेगी। राखी के दिन बस से सफर करने पर उनसे बस का किराया नहीं लिया जाएगा। परिवहन विभाग मंत्री शीला कुमारी ने बताया कि रक्षाबंधन के मौके पर महिलाओं की निःशुल्क यात्रा के लिए कई संगठनों ने विभागों से अनुरोध किया गया था। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब ऑनलाइन जमा कर सकेंगे जमीन का ब्यौरा और वंशावली, सरकार ने की बड़ी पहल। जी हां, बिहार में जमीन मालिक अब अपने जमीन का ब्यौरा और वंशावली ऑनलाइन जमा करा सकेंगे। बिहार सरकार ने बड़ी पहल करते हुए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय के website D L R S dot Bihar dot government dot in पर रैयत द्वारा धारित भूमि की स्व घोषणा नाम से एक लिंक दिया गया है। इस लिंक के जरिए वेबसाइट पर जाकर अपनी जमीन का ब्यौरा और अपनी वंशावली अपलोड की जा सकती है। बता दें कि फिलहाल यह सुविधा उन जिलों और अंचलों में मिलेगी जहां भूमि सर्वेक्षण का काम चल रहा है। अभी 20 जिलों के 90 अंचलों में 208 शिविर बनाए गए हैं, जहां सर्वेक्षण कर्मी इस काम में लगे हुए हैं। बड़ी खबर, पटना समेत बिहार के पांच जिलों में भारी बारिश की चेतावनी, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जी हां, बिहार में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदला हुआ है। कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। तेज बारिश और वज्रपात को लेकर मौसम विभाग ने नया अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की ओर से सिवान, सारण, वैशाली, नालंदा और पटना के लिए अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में तेज हवा के साथ बारिश और वज्रपात की चेतावनी दी गई है। बिहार के सिवान, सारण, वैशाली, नालंदा और पटना जिले के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में वज्रपात के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। इस दौरान लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने को कहा गया है। लोगों से यह आग्रह भी किया गया है कि वे सतर्क और सावधान रहे। यदि खुले में है तो जल्द से जल्द किसी पक्के मकान की शरण ले। अगली बड़ी खबर, सीएम नीतीश ने लिया बाढ़ का जायजा, गंगा किनारे के 12 जिलों में विशेष तैयारी का निर्देश। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि वर्ष 2016 में गंगा नदी के किनारे वाले जिलों में बाढ़ के पानी से जो असर हुआ था उसे ध्यान में रखते हुए इस बार भी पूरी तैयारी रखी। वर्ष 2016 में जब गंगा नदी के जलस्तर में वृद्धि हुई थी, उस दौरान 12 जिलों में बाढ़ से बचाव को लेकर पूरी तैयारी की गई थी। मुख्यमंत्री ने बुधवार को पटना और आसपास के इलाकों में गंगा का जलस्तर और विभिन्न घाटों का जायजा लेने के बाद यह निर्देश दिया है। उन्होंने पटना जिले के बाढ़ प्रभावित इलाकों का हवाई सर्वेक्षण भी किया है। पटना के गांधी घाट पर उन्होंने पत्रकारों से कहा कि गंगा के जलस्तर में वृद्धि हो रही है, इसमें और बढ़ोतरी की संभावना जताई गई है। मंगलवार को गंगा नदी में बढ़ रहे जलस्तर को लेकर हमने बैठक भी की थी। उस बैठक में जलस्तर को लेकर पूरी जानकारी दी गई है। आज हमने गंगा नदी के आसपास के कई इलाकों का दौरा कर अधिकारियों के साथ पूरी स्थिति को देखा है। मुख्यमंत्री ने निरीक्षण के दौरान अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जहां भी घनी आबादी है और वहां पानी का रिसाव हो रहा है तो उसे बंद करने का उपाय कराए। साथ ही गंगा नदी के जिन घाटों पर ज्यादा पानी आ गया है वहां पर बैरिकेडिंग कराएं। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड के मैट्रिक रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 15 अगस्त तक बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक वार्षिक परीक्षा के लिए राज्य के शिक्षण संस्थानों में नौवीं कक्षा पास विद्यार्थियों के लिए रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 15 अगस्त कर दी है। बिहार बोर्ड ने इस संबंध में एक आधिकारिक नोटिस भी जारी किया है। बिहार बोर्ड की ओर से जारी नोटिस के मुताबिक राज्य के माध्यमिक स्तर के शिक्षण संस्थानों के दसवीं में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थी समिति की website secondary dot Bihar board online dot com पर विजिट कर 15 अगस्त 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। बड़ी खबर, Patna Jaynagar intercity express special train 15 अगस्त से शुरू, यात्रियों को मिलेगी राहत। जी हां, पटना से हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर के रास्ते जयनगर को जाने वाली zero double five four nine और zero double five five zero intercity express को 15 अगस्त से पुनर्बहाल किया जा रहा है। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क पदाधिकारी राजेश कुमार ने बताया कि ये स्पेशल ट्रेन पूर्णतः आरक्षित होंगे। बड़ी खबर, बिहार में अब सड़कों के स्वास्थ्य की भी चिंता, मंत्री ने कहा फ्लाईओवरों का बनाया जाएगा हेल्थ कार्ड। जी हां, बिहार सरकार अब इंसान के साथ राज्य की सड़कों और फ्लाईओवरों के स्वास्थ्य को लेकर संजीदा है। बिहार में सड़कों और फ्लाईओवर की देखरेख के लिए हेल्थ कार्ड बनाया जाएगा। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने यह अहम जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि हेल्थ कार्ड बिहार के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मील का पत्थर साबित होगा। मंत्री ने कहा कि राज्य के सभी बड़े छोटे पुलों का हेल्थ कार्ड बनाया जाएगा। आने वाले वर्षों में विभाग के लिए संपत्ति होगी, क्योंकि हेल्थ कार्ड में पूरी जानकारी होगी, कब बना, क्या क्या परिवर्तन लाए गए, भविष्य में क्या परिवर्तन लाने हैं, क्या बदलाव करने हैं। इससे पुलों व सड़कों का लाइफ स्पैन ज्यादा होगा। बड़ी खबर, बिहार की बारह हजार लड़कियों को सरकार देगी बड़ी तोहफा, हर एक को मिलेंगे पचास हजार रुपये। जी हां, बिहार में मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत राज्य की बारह हजार स्नातक पास अविवाहित लड़कियों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से प्रोत्साहन राशि जल्द भेजी जाएगी। इसके लिए शिक्षा विभाग के स्तर से कन्या उत्थान योजना के क्रियान्वयन में तेजी लाई जा रही है, बल्कि और लाभार्थियों को शीघ्र प्रोत्साहन राशि उपलब्ध हो सके इसके लिए उनके आवेदनों के निष्पादन की प्रक्रिया लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने इसकी जानकारी दी है।
बड़ी खबर, SC ST post matric scholarship पर किरकिरी के बाद सचेत हुई सरकार, मंत्री बोले 15 अगस्त तक हो जाएगा समाधान। जी हां, बिहार में पिछले दो साल से SC ST post matric scholarship में कोई आवेदन सरकार ने नहीं लिया है। वहीं इस साल अब तक इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं की गई है। इसकी वजह से छात्रों को काफी परेशानी हो रही है। इस स्कॉलरशिप के भरोसे कर्ज लेकर पढ़ाई करने वाले छात्र कर्ज के बोझ तले दब गए हैं। बिहार में विपक्ष इस मामले को लेकर सरकार पर हमलावर हो गया है। इस मामले को लेकर हो रही किरकिरी के बाद सरकार सचेत हुई है। बिहार सरकार के अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण मंत्री डॉक्टर संतोष कुमार सुमन ने कहा कि 15 अगस्त तक छात्रवृत्ति का मामला सुलझा लिया जाएगा। बड़ी खबर, लालू यादव की फिर बड़ी मुश्किलें, कोर्ट ने नहीं सुनी आरजेडी सुप्रीमो की अर्जी, बचाव पत्र किया खारिज, 13 अगस्त को डेट टू डेट होगी बहस। जी हां, राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू यादव की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ गई है। चारा घोटाला के सबसे बड़े मामले डोरंडा कोषागार से निकासी में बचाव पक्ष 13 अगस्त से बहस शुरू करेगा। सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने बुधवार को बचाव पक्ष की ओर से दायर अर्जी खारिज कर दी है। कहा, इस मामले में बहस डे टू डे की तर्ज पर होगी। जो लोग फिजिकल मोड में करना चाहते हैं वह अदालत में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित होकर कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए बहस कर सकते हैं। उनके लिए अदालत बैठेगी। बहस के दौरान अधिकतम पांच व्यक्ति मौजूद रहेंगे। जो लोग वर्चुअल मोड पर बहस करना चाहते हैं वे लोग कोर्ट के परमिशन पर दस्तावेज देख ले और बहस करें। मामले में बहस के लिए दोनों विकल्प खुले हैं। लालू सहित सतहत्तर आरोपियों ने इस मामले में गुहार लगाई थी कि सुनवाई फिजिकल कोर्ट शुरू होने तक टाल दी जाए। इसमें ज्यादा आरोपी हैं और अभी कोरोना का खतरा है। उनकी यही मांग थी कि इस मामले की सुनवाई फिजिकल मोड में होनी चाहिए। अगली बड़ी खबर, बिहार में भाजपा के एमपी एमएलए बांटेंगे झोला, खाली झोला बताएगा पीएम ने कैसे भरा गरीबों का पेट, 50 लाख घरों में भाजपा बांटेगी पीएम की तस्वीर वाला झोला। जी हां, भाजपा बिहार में गरीबों को झोला बांटकर बताएगी कि किस तरह प्रधानमंत्री ने उनके कल्याण के लिए काम किया है। झोले के जरिए बिहार के लोगों तक केंद्र की योजनाओं का प्रचार किया जाएगा। झोला बांटने का काम 14 अगस्त से शुरू होगा। प्रदेश कार्यालय से शुरू होने वाले इस अभियान के तहत 21 अगस्त तक पार्टी के विधायक और सांसद पूरे बिहार में 50 लाख झोला बांटेंगे। इसको लेकर सभी एमपी और एमएलए एमएलसी को टारगेट दे दिया गया है। पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत हर महीने पाँच किलो मुफ्त अनाज देने की योजना केंद्र सरकार चला रही है। अब पार्टी लोगों को झोला बांटकर यह बताएगी कि उनके घरों तक जो अनाज पहुंच रहा है वह असल में मोदी सरकार की देन है।
बड़ी खबर, बिहार में चमकी बुखार के मिले दो नए मरीज। मुजफ्फरपुर के एसकेएमसीएच में आपात स्थिति से निपटने को लेकर तैयारी तेज। जी हां, बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के एसकेएमसीएच के पीकू वार्ड में बुधवार को चमकी बुखार से पीड़ित दो बच्चों को भर्ती किया गया। अस्पताल में भर्ती चार बच्चों में से दो चमकी बुखार और एक ईडीएस का संदिग्ध मरीज है। चमकी बुखार से पीड़ित बच्चों में दो बच्चे मोतिहारी जिले के हैं। इधर एसकेएमसीएच के पीको वार्ड में किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए तैयारी तेज कर दी गई है। शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर गोपाल शंकर सनी ने कहा कि इस साल ईडीएस के मरीजों की संख्या बढ़कर अब साठ हो गई है। इनमें से इकतालीस बच्चे स्वस्थ होकर अस्पताल से घर चले गए हैं। तेरह बच्चों की मौत हो चुकी है, जबकि सात बच्चों का इलाज पीकू वार्ड में चल रहा है। डॉक्टरों का कहना है कि अधिकांश मरीज ग्रामीण क्षेत्र के हैं, वहां पर अभी बाढ़ का पानी फैला हुआ है। बच्चे इस पानी में खेलते और भीगते हैं, फिर तेज धूप लगती है। लगातार टेम्परेचर में बदलाव से बच्चों का शरीर एडजस्ट नहीं कर पाता है, इस कारण वे अधिक बीमार पड़ रहे हैं। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने स्कूलों को भेजा क्लास दसवीं की मार्कशीट, वितरण से पहले प्राचार्यों को करना होगा ये काम। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना ने क्लास दसवीं का मार्कशीट स्कूल को भेज दिया है। बोर्ड ने इसके साथ ही क्रॉस लिस्ट भी स्कूल को भेज दिया है। बता दें कि रिजल्ट मार्कशीट के हार्ड कॉपी करीब चार माह बाद भेजी गई है। कोरोना वायरस की वजह से सभी स्कूल बंद था, जिसके वजह से मार्कशीट नहीं भेजा गया था। बोर्ड ने मार्कशीट भेजने के साथ ही स्कूलों के लिए आवश्यक निर्देश भी जारी कर दिया है। बिहार बोर्ड ने कहा कि 11 अगस्त से सभी स्कूल डीओ कार्यालय से मार्कशीट ले जा सकते हैं। इसी के साथ ही मार्कशीट वितरण करने से पहले स्कूल द्वारा उसका वेरिफिकेशन जरूर कर ले। साथ ही बीएसईबी की ओर से दी गई जानकारी में कहा गया है कि अगर किसी स्टूडेंट का मार्कशीट पर गलत फोटो हो, नाम और लिंग गलत हो, तो उसे तुरंत बोर्ड दफ्तर भेज दिया जाए, वहां से सुधार कर बोर्ड द्वारा भेज दिया जाएगा। बोर्ड ने साथ ही कहा कि स्कूल मार्कशीट देने के साथ ही उसे अपने अभिलेख में रिकॉर्ड कर रख ले। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई के दसवीं और बारहवीं के कंपार्टमेंटल परीक्षाएं 25 से डेट शीट जारी। जी हां, सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं बोर्ड कंपार्टमेंटल परीक्षाओं की डेट शीट जारी कर दी है। दसवीं और बारहवीं के प्राइवेट कंपार्टमेंटल और इम्प्रूवमेंट वाले स्टूडेंट इनमें शामिल हो सकते हैं। परीक्षा में शामिल होने के लिए लिस्ट ऑफ कैंडिडेट 11 से 15 तक सबमिट होगी। आपको बता दें कि दसवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा 25 अगस्त से 8 सितंबर तक और बारहवीं की कंपार्टमेंटल परीक्षा 25 अगस्त से 15 सितंबर तक चलेगी। वहीं रिजल्ट 30 सितंबर को जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा परीक्षा ऑफलाइन होगी और हर एक दिन एक ही विषय की परीक्षा ली जाएगी।
और अंत की बड़ी खबर, बिहार में दो सौ रुपये गिरा चांदी का भाव, गिरावट के बाद सोना स्थिर। जी हाँ, बिहार के सराफा बाजार में बुधवार को मिला जुला रुख देखने को मिला। चांदी के भाव में दो सौ रुपये प्रति किलो की ओर राहत मिली है, जबकि सोना का भाव पूर्व स्तर पर स्थिर बना रहा है। कारोबारियों को उम्मीद है कि अगले सप्ताह रक्षाबंधन को लेकर आभूषण की मांग बढ़ेगी। आज के लिए आपका सवाल बताए कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत आपको या आपके घर में दो हजार रुपये आए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे अपना नाम और जिले का नाम कमेंट करके जरूर बताएं।